हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं vectors. तो आ, हमने प्रीवियस चैप्टर में देखा कि vectors एक ऐसी क्वांटिटीज होते हैं जिसमें कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शंस दोनों ही इम्पोर्टेंट होते हैं। ठीक है, कुछ एग्जांपल्स है vectors क्वांटिटी के, जैसे फोर्स ले लो, वेलोसिटी, मोमेंट या डिस्प्लेसमेंट, ये सारे ही vectors क्वांटिटी है। ठीक है, जनरली vectors क्वांटिटी को हम एक सिंबल से डिनोट करते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये एक वेक्टर है जिसका सिंबल मैंने फॉर एग्जांपल ए ले लिया और वेक्टर रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे उस पर एक छोटा सा एरो लगाना होगा। ठीक है, जैसे फोर्स है तो फोर्स हम एफ से डिनोट करते हैं और वो वेक्टर क्वांटिटी है, इसीलिए हम ऊपर एरो से डिनोट करते हैं। लेकिन अगर मुझे सिर्फ फोर्स का मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करना है तो मैग्नीट्यूड के लिए मैग्नीट्यूड के लिए सिर्फ मैं उसे एफ से डिनोट करूंगा या फिर एफ ऐसे डिनोट करूंगा। ठीक है, ओके, तो ये इससे मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड डिनोट कर सकता हूं, जबकि मुझे अगर वेक्टर डिनोट करना है तो मुझे ऊपर एरो लगाना पड़ेगा। अब मान लीजिए कि किसी वेक्टर का मुझे ड्राइंग करना है तो मैं कैसे करूंगा? तो वेक्टर एक एरो से डिनोट होते हैं। ठीक है, ऐसे मान लीजिए कि एक ए वेक्टर है तो ये एक एरो से मैं डिनोट करता हूं। अब जो एरो की लेंथ है वो मैग्नीट्यूड शो करती है। ठीक है, जो लेंथ है वो वेक्टर की मैग्नीट्यूड शो करती है, जबकि जो डायरेक्शन ये एरो हेड है वो उसकी डायरेक्शन शो करता है। ठीक है, और जो ये पॉइंट है वो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन शो करता है। ठीक है, मीन्स अगर आ, कोई पॉइंट पे अगर फोर्स लग रहा है तो ये उसका पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है और ये फोर्स का डायरेक्शन है। ठीक है, और जो लेंथ है वो कितना फोर्स लग रहा है उसका वैल्यू दिखाता है। अब बेसिकली तीन टाइप के vectors होते हैं। उसमें पहला होता है free vector. तो free vector एक ऐसा वेक्टर होता है स्पेस में कि उसकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड पे उसकी पोजीशन का कोई इफेक्ट नहीं रहता। फॉर एग्जांपल ले लीजिए कि कपल, ठीक है, आगे मैं पढ़ाऊंगा कि कपल क्या होता है। तो जो कपल होता है, कपल किससे बनता है कि इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स, ठीक है, इससे कपल जनरेट होती है। तो कपल के लिए पोजीशन इंपॉर्टेंट नहीं है, मींस कपल का जो डेरिवेशन है उसमें पोजीशन वेक्टर नहीं आता है, ठीक है, यानी कपल पे पोजीशन का कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ऐसे vectors को मैं बोलता हूँ free vector, ठीक है, ओके। अब दूसरे टाइप के vectors होते हैं, वो होते हैं fixed vector. Fixed vector में क्या होता है कि वो वेक्टर अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, अगर पोजीशन चेंज करेंगे तो वो वेक्टर ही चेंज हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि अगर यहाँ पे एक पार्टिकल है, ठीक है, यहाँ पे एक पार्टिकल है और इस पे मैं एक फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है, अगर ये वेक्टर को मैं यहाँ शिफ्ट कर दूं तो पार्टिकल तो यहाँ पे ही रहा, लेकिन फोर्स यहाँ पे शिफ्ट हो गया, तो ये फोर्स, ये फोर्स को मैं शिफ्ट नहीं कर सकता, तो इसे मैं fixed vector या फिर बाउंड वेक्टर भी कह सकता हूँ। तीसरे टाइप का वेक्टर होता है, उसे कहता हूँ स्लाइडिंग या लाइन टाइड वेक्टर। अब यही फोर्स की बात करते हैं कि अगर ये एक बॉक्स है, ठीक है, अब यहाँ पे एक मैं फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है, अब अब क्या होगा, ये बॉक्स ये डायरेक्शन में मूव करेगा, ठीक है, तो ये फोर्स को मैं एक्चुअली बोलता हूं पुश फोर्स। लेकिन अगर ये फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन में लाइन ऑफ एक्शन में एक्सटेंड करूं, ठीक है, तो ये फोर्स को मैं यहां पे भी रख सकता हूं, तो उससे क्या होगा, उससे ये एक्शन या ये मूवमेंट पे कोई असर नहीं होगा, ठीक है। तो जैसे मान लो कि ये पुश फोर्स है, इसको मैंने पुल फोर्स बना दिया, अगर मैं ये पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का चेंज कर दूंगा और उसकी लाइन ऑफ एक्शन पे ये यहाँ पे रख दूंगा, ये फोर्स को उठा के मैंने यहाँ पे रख दिया, तो ये बन गया पुल फोर्स, ठीक है, लेकिन इसकी वजह से सिस्टम पे होने वाले एक्शन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये यही डायरेक्शन में मूव करेगा। तो ऐसा वेक्टर क्या होता है, sliding vector या लाइन टाइड वेक्टर।